देश भर में करीब 93 लाग ट्रक 9 और 10 अक्टूबर को सड़कों पर नहीं दिखेंगे जी एस्ट वा पेट्रोल की बढ़ती कीमतों को लिकर ट्रांस्पोर्टरों ने दो दिवसी हर्ताल की घोशना की है ट्रक के अलावा देश के बस संचालक भी इस हर्ताल को समर्थन दे रहे है बस संचालक भी डीजल की कीमते बढ़ने और किराया ना बढ़ाए जाने से परिशान है इस महा हर्ताल की चलते लोगों की रोजमर्णा की जिंदगी पर काफी असर पढ़ सकता है दरसल All India Motor Transport Congress ने शनिवार को ही दो दिवसी हर्ताल का एलान कर दिया था उन्हेंने कहा था कि सोमबार सुबह से उनका प्रदर्शन आठ बजे शुरू होगा और 10 अक्टूबर शाम आठ बजे तक चलेगा उन्हेंने कहा कि GST के तहत विभिन नीतियों के कारण सड़क परिवहन शेत्र में बहुत भ्रम और विगटन पैदा हुआ है डीजल के दामों में हो रही बढ़ोतरी और कीमतों में रोजजाना उतार चड़ाओ सड़क परिवहन शेत्र को प्रभावित कर रहा है डीजल और टोल पर किया जाने वाला खर्च ट्रक के परिचालक खर्च के 70 फिसरी से भी अधिक है हर्टाल करने वाले लोगों की मांग है कि डीजल की कीमतों में 20 रुबे प्रति लीटर तक ही कटोती की जाया उनका कहना है कि डीजल को ही GST के अंतरगरत नहीं रखा गया है डीजल को GST के अंदर लाने की जरूरत है ताकि देश में एक ही कीमत पर डीजल की बिखरी हो गौर तलब है कि ट्रकों की इस हर्टाल से व्यापार भी प्रभावित होगा क्योंकि ट्रक यूनिन से कोई भी गाड़ी उद्योगे से कोई भी कच्चा और तयार माल नहीं उठाएगे NMF News के रिपोर्ट